हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे अपने गणित किताब में जितने भी रिक्त स्थान वाले महत्वपूर्ण और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। आपके एग्जाम में सात नंबर के रिक्त स्थान वाले प्रश्न पूछे जाने हैं और इनसे बार आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा 27 मार्च को जो आपके मैथ्स का पेपर होने वाला है उसमें। और आपके साइंस के, एसएसटी यानी सामाजिक के, संस्कृत, हिंदी, इंग्लिश सभी के इसी टाइप के वीडियो जो आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस और ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग आपको वीडियोस यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है ना। साइंस के आप देख सकते हैं, मैथ्स के अपलोड कर दिए हैं और एक दो दिन में आपको इंग्लिश और एसएसटी बाकी सारे सब्जेक्ट के यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। अपने पहला प्रश्न हमसे पूछा गया है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या। तो देखिए सबसे छोटी अभाज्य संख्या होता है अपने दो। क्या लिख देंगे? दो। क्यों? क्योंकि एक ना तो भाज्य में आता है ना ही अभाज्य में, ठीक है ना। Neither prime, neither a prime nor a composite number. ये एक तो ना तो प्राइम होता है ना ही कंपोजिट होता है, ठीक है ना। तो सब दूसरे नंबर पे दो आता है, ये अभाज्य संख्या सबसे छोटी, क्योंकि दो में दो का ही भाग जाता है, ठीक है। अगला है कॉस स्क्वायर पैंतालीस का मान। तो ये सारणी आपको बनानी आती होगी, अगर नहीं आती तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, आपको एक शानदार ट्रिक मिलेगी जिससे आप आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो इसमें होता है वन अपॉन रूट टू, ठीक है, एक बट्टे रूट दो, ये साइन अपने कॉस पैंतालीस का मान हो जाएगा, ठीक है। अगला है वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाले वाले रेखाखंड को कहते हैं। क्या? पहले चित्र बनाइए, क्या ये वृत्त है, ठीक है। अब क्या है, दो बिंदुओं को वृत्त पर मान लीजिए एक बिंदु इधर है एक इधर है, इन दोनों को मिलाने वाले, अब देखिए इसमें यहाँ क्लियर नहीं किया है कि बीचों बीच वाले बिंदु को बोल रहा है जो केंद्र से जाए, ऐसा नहीं बोलता। केंद्र से बोला होता है ना तो हम बोल देते उसको क्या, व्यास, ठीक है ना। क्योंकि हमें तो बोला है वृत्त के किन्हीं दो बिंदु हो सकते, कोई भी दो बिंदु, तो हम इसको क्या बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे जीवा, ठीक है ना। क्या बोलेंगे, जीवा, ठीक है। अगला देखिए, यदि पीई यानी घटना होने की प्रायिकता है 0.95 और पीई नहीं होने की प्रायिकता होगी, तो आप जानते हैं घटना होना वन परसेंट मतलब वन होता है और नहीं होना होता है ज़ीरो, और इन दोनों को मिला के होता है एक के बराबर, ठीक है ना। अब इसने बोला होने का चांस तो क्या है 0.95, तो हमने कहा ये एक से माइनस करना पड़ेगा ना। तो देखिए यहाँ एक लिखा, पॉइंट जीरो जीरो लिख दीजिए, ठीक है, और नीचे क्या लिखिए, पॉइंट के नीचे पॉइंट और नौ पाँच। अब इसको करिए माइनस, तो यहाँ से उधार जाएगा तो पाँच आएगा, नौ में से नौ गया जीरो पॉइंट पाँच, ये अपने आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो घटना नहीं होने की प्रायिकता क्या होगी, जीरो पॉइंट जीरो पाँच, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं। पूछा गया है कि 12 और 16 का ल लसप लसप यानी एलसीएम होगा। तो इनका एलसीएम जब भी निकालना हो दोनों को ऐसे साथ में लीजिए, ठीक है। यहाँ लिखिए बारह और यहाँ लिखिए सोलह। अब दो का लगाइए भाग इसमें, तो दो का भाग इसमें कितनी बार गया? आपने कहा इसमें गया छः बार, इसमें गया आठ बार। फिर से दो का दीजिए, दो का गया इसमें तीन बार, इसमें गया चार बार। फिर दो का जा रहा है, तीन में नहीं जा रहा है लेकिन चार में जा रहा है कितनी बार? दो बार। फिर दो का जा रहा है, तीन में गया और इधर तीन में नहीं जाएगा, एक में, इस दो में गया एक बार, ठीक है। फिर तीन का गया। ये सारे नंबर गुणा करके अपना उत्तर आएगा, ठीक है ना। तो क्या आएगा देखिए, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह तीन अड़तालीस। तो अपना एलसीएम इसमें क्या होगा? लसप अड़तालीस आएगा। अड़तालीस का मतलब ये हुआ कि इन दोनों के पहाड़े में सबसे पहले आने वाला नंबर ये अड़तालीस है, जो दोनों में कॉमन मिलेगा, ठीक है ना। अगला देखते हैं, आठ cosec square A minus cot square A. तो यहाँ पे हमसे पूछा है इसका उत्तर। तो देखिए cos square cosec square A minus cot square A, इसमें कॉमन क्या आ रहा है? दोनों में आठ है ना, तो आठ ले लीजिए आगे, और अंदर क्या बचेगा? एक कॉसेक स्क्वायर ए और ये आठ बार आ चुका है और कॉट स्क्वायर ए। अब ध्यान दीजिए इसका एक सूत्र होता है और इसका मान क्या होता है? हमेशा एक होता है। तो जब हम इस आठ का एक से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? अपने आठ आएगा। इधर अपने को आठ लिखना खाली, ठीक है। अगला देखिए, किसी वृत्त का व्यास वृत्त को डैश बराबर भागों में बांटता है। कितने बराबर भागों में बांटता है? हम कहेंगे बिल्कुल दो बराबर भागों में बांटता है। एक व्यास है ना, तो ये हमने वृत्त बनाया, व्यास केंद्र से जाने वाली लाइन होती है, एक भाग ये हो गया पहला और ये दूसरा, दो बराबर भागों में बांट दिया। अगला है, एक पासे को फेंकने पर अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता होगी। अभाज्य संख्या आएगी एक पासा, पासे में अंक कितने होते हैं? आपने कहा एक होता है पासे में, ठीक है ना, एक सेकेंड, पासे में क्या होता है? एक होता है, दो होता है, ठीक है ना, वापस लिखता हूँ, क्या एक है, दो है, तीन है, चार, पाँच, छः, ये अंक होते हैं पासे में, ठीक है। हमने कहा ठीक है। अब क्या करना, ये जो अंक है ना, इसमें बोला है कि अभाज्य संख्या आने की, तो अभाज्य हमने कहा दो अभाज्य है, तीन अभाज्य है, पांच अभाज्य, तो कितनी संख्या टोटल हो गई? तो अनुकूल परिणाम होंगे तीन, क्योंकि तीन अभाज्य संख्या और टोटल कितनी है वो आएगी नीचे, तो नीचे लिख दिया हमने छः। अब इसमें भाग जा रहा है तीन का दोनों में, तो एक बट्टे दो उत्तर आया। तो इसका आंसर क्या होगा? पासे को फेंकने पर अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता एक बट्टे दो आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, हमसे पूछा है कि रूट सात एक संख्या है, कैसी संख्या? ये अपरिमेय है। क्या है? अपरिमेय, ये एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है ना, ध्यान रखना। अगला है, किसी वृत्त की दो त्रिज्याओं और एक चाप से घिरे हुए क्षेत्र को वृत्त का कहते हैं। देखिए दो त्रिज्याओं मतलब ये वृत्त बनाया हमने, ठीक है, इसमें दो त्रिज्या, ये दो त्रिज्याएं, ठीक है, और फिर बोला है एक चाप, ये चाप, ये चाप हो गया अपना, ठीक है, और ये दो त्रिज्या हो गई, इसको हम क्या कहते हैं? तो हम इसको कहते हैं त्रिज्याखंड या संगत त्रिज्याखंड, ठीक है। तो क्या लिख देंगे? त्रिज्याखंड।
त्रिज्या खंड, ठीक है ना, त्रिज्या खंड कहते हैं उसको, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है, एक निश्चित घटना या घटना होने वाली घटना की प्रायिकता क्या होती है? एक निश्चित घटना होगी तो उसकी प्रायिकता होगी एक, और नहीं होगी तो उसकी होगी जीरो। तो इसमें हम क्या लिख देंगे, एक, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं के मस तथा लस का गुणनफल उन संख्याओं के गुणनफल के होता है, क्या होता है? उन संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। तो इसमें हम क्या लिख देंगे, बराबर। क्या लिखेंगे, बराबर। अगला प्रश्न है, नौ सेक स्क्वायर थीटा माइनस नौ टेन स्क्वायर थीटा। तो देखिए इसमें भी नौ कॉमन आ रहा है, नौ को आगे ले लीजिए। अब अंदर क्या बचा, अंदर बचा है सेक स्क्वायर थीटा माइनस अपने बचा है क्या, टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब जानते हैं sec square theta minus tan square theta, सूत्र याद करिए, one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर। तो अगर हम इसकी वैल्यू को चेंज करें तो यहाँ आएगा माइनस एक, ठीक है ना, और माइनस एक का नौ से गुणा करेंगे तो आएगा माइनस नौ, तो इसमें आंसर क्या आएगा अपने माइनस नौ, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, एक मिनट में सुई द्वारा, क्या एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा घुमा गया कोण कितना होगा? आप जानते हैं ये अपने इस प्रकार की एक घड़ी है, ठीक है, घड़ी गोल हुई, इसका मतलब ये हुआ कि 360 डिग्री के यहाँ कोण बन रहा है, बन रहा है, ठीक है, इतने डिग्री बनेगा, ठीक है। हमसे बोला कि आप एक मिनट में, अब मिनट वाली सुई घूम रही है तो टोटल एक राउंड कितने में करेगी, 360 कितने में घूमेगी, 60 मिनट में घूमेगी, तो इसके नीचे लिख दिया हमने 60, ठीक है। अब हम इसको काट देंगे और 6 का इसमें भाग गया 36 में 6 बार, तो एक मिनट में कितनी डिग्री का कोण बना, 6 डिग्री। तो ये याद रख लीजिएगा। हमसे पूछे 2 मिनट में कितना, तो 12 डिग्री, 3 मिनट में मतलब गुणा कर लेना आप, पूछे 10 मिनट में तो 10 मिनट में 60 डिग्री बना देगी, ठीक है, तो इसमें हो जाएगा 6 डिग्री। अगला प्रश्न देखते हैं, घटना नहीं होने की प्रायिकता ये है तो होने की प्रायिकता बताइए। देखिए फिर से वही, क्या एक से माइनस करिए, एक ऊपर लिखा पॉइंट लगाया जीरो जीरो लिखा, ठीक है, और ये जीरो पॉइंट नौ जीरो ऐसे लिख दीजिए, जीरो में से जीरो गया जीरो, और इधर जीरो में से नहीं जा रहा है तो इधर से उधार लिया दस हो गया, दस में से ये गया तो एक, ठीक है, क्या आएगा अपने एक पॉइंट जीरो, तो क्या आएगा जीरो पॉइंट वन जीरो, ठीक है ना, तो यहाँ आंसर लिख देंगे जीरो पॉइंट वन जीरो, ठीक है ना, इतनी होगी। अगला है एक निश्चित घटने वाली घटना की प्रायिकता, तो इसमें एक ही आएगा, ठीक है ना, सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि एक घात के बहुपद में अधिकतम वास्तविक शून्य हो सकते हैं। ध्यान रखिए क्या बोला, x plus Y या फिर ऐसा समीकरण बनेगा x plus तीन, तो इसमें घात क्या है x की एक ही है ना, तो इसमें शून्यांक कितने हो सकते हैं, ओनली एक, जीरो कितने होगा, एक ही जीरो हो सकता है, वास्तविक शून्यांक एक होगा एक घात वाले का। जिसकी घात दो होती है उसके शून्यांक कितने होते हैं, दो होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। दो चरों वाले रेखिक समीकरण का आलेख सदैव होता है, सदैव कैसा होता है, कैसे रेखा को निरूपित करता है, तो आप कहोगे सरल रेखा।
सरल रेखा निरूपित करता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मतलब इसमें लिख देंगे हम, अगर इंग्लिश में क्या है, a linear equation in two variable is always represents the straight line. क्या होगी? स्ट्रेट लाइन यानी सीधी रेखा, ठीक है। अगला है पांचवा प्रश्न, दो आकृतियाँ जिनके आकार और माप दोनों समान है, क्या आकार भी समान माप समान है, तो वो आकृतियाँ कहलाती हैं, क्या कहलाती हैं? मतलब अपने दे रखा है क्या, तो हम उनको समरूप कहेंगे या सर्वांग सम कहेंगे, तो हम उसको सर्वांग सम कहेंगे। क्या? सर्वांग सम, सर्वांग सम, ठीक है ना, ये याद रखिएगा, सर्वांग सम होगी। क्यों? क्योंकि दोनों का आकार और माप दोनों ही बराबर है तो सर्वांग सम हुआ है, मतलब सभी अंग समान, सर्वांग सम, ठीक है, कॉन्ग्रेंट है ना। वृत्त के बाहर स्थित बिंदु से वृत्त पर डैश स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती है। कितनी स्पर्श रेखाएँ खींच सकते हैं? तो हमने कहा वृत्त का ये वृत्त है, इसके ये एक बाहरी बिंदु है पी, इससे कितनी स्पर्श रेखाएँ हो सकती है? सिर्फ दो स्पर्श रेखाएँ हो सकती है ऐसे, ठीक है ना। तो हम इसमें लिखेंगे दो स्पर्श रेखाएँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वृत्त की परिधि पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के मिलाने वाले रेखा खंड को वृत्त की कहते हैं। क्या? दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को वृत्त की परिधि पर स्थित, ठीक है ना। क्वेश्चन रिपीट हुआ है तो वृत्त की परिधि पर दो बिंदुओं को मिलाने वाले को हम कहते हैं जीवा। क्या कहते हैं? जीवा। ये संख्या दी है और इस संख्या को क्या कहेंगे, ये कैसी संख्या है? तो हम कहेंगे रूट वाला नंबर आ गया, परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, पूर्ण वर्ग नहीं है, तो अपरिमेय, अपरिमेय, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए, त्रिज्या आर वाले वृत्त के एक त्रिज्या खंड जिसका कोण अंश में थीटा है, ठीक है, त्रिज्या खंड है जिसमें थीटा कोण है, संगत चाप की लंबाई होगी, तो संगत चाप की लंबाई कैसे लिखते हैं हम? थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री टू पाई तीन सौ साठ डिग्री टू पाई आर, ये होते हैं उसके संगत चाप की लंबाई। मतलब अपने को सीधा सा सूत्र लिखना है, ठीक है। त्रिज्या आर ही दे रखी इसलिए हमने आर ही लिखा, थीटा यहाँ पे थीटा दे रखा था, थीटा ही लिखा है, ठीक है ना। और तो लंबाई क्या हो गई, लंबाई होगी मतलब फॉर्मूला पूछा हमसे, ठीक है। अगला देखते हैं, ये क्वेश्चन दे रखा है, इसका मान आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है ना। अगला देखते हैं, इसका सॉल्व करके आपको बताना। हालाँकि ऐसे क्वेश्चन हमारे पहले वाले जो हमने पेपर सॉल्व किए उनमें आ भी चुके हैं, सॉल्व भी किए हुए हैं, ठीक है ना। तो आपको इसका कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है कि इसमें आप यहाँ पे क्या फिल करोगे, इतना ही बताना है आपको, ठीक है। अगला है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे डैश बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो स्पर्श रेखा बोला ना, ये वृत्त है मान लीजिए, ये पॉइंट है, यहाँ से एक है ना स्पर्श रेखा ऐसे गई, तो ये एक पॉइंट पर ही स्पर्श करती है या टच करती है या प्रतिच्छेद करती है, तो हम क्या लिखेंगे, एक, यहाँ क्या लिखेंगे, एक, ठीक है। अगला है, एक बिंदु P से O केंद्र वाले वृत्त पर P A P B स्पर्श रेखाएँ परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हुई है, तो पी ओ ए का मान बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा, देखिए कैसे निकालेंगे इसको।
यहाँ बनाता हूँ मैं, क्या लिखा है कि आप एक बनाया आपने वृत्त, ठीक है, बाहर से ये एक लाइन आई, इधर से स्पर्श, इधर से स्पर्श नहीं, वापस बनाते हैं, ठीक है ना, ये बन गई, ठीक है। और इसका नाम इधर क्या दे रखा है, इधर इसका नाम बोला है पी, और ये ए है इधर, और नीचे है बी, ठीक है, और ये केंद्र है, ठीक है, केंद्र पे ये ऐसे बनी हुई। और क्या बोला है कि ये परस्पर रेखाएं पी ए पी बी स्पर्श रेखाएं जो परस्पर 80 डिग्री, मतलब यहाँ पे इन्होंने 80 डिग्री कोण बना रखा है, ठीक है। तो हमसे पूछा है इस लाइन को मिला देना है, क्यों? क्योंकि ये जो ओ है ना सेंटर केंद्र, इससे बोला है कि पी ओ ए, मतलब पी ओ ए ये वाला हमको बताना है, ठीक है, ये वाला कोण, ठीक है। तो ये हम आसानी से बता सकते हैं, कैसे कि स्पर्श रेखा कितना डिग्री का कोण बनाती है, 90 डिग्री, तो यहाँ पे हो गया 90 फिक्स है, ठीक है। और ये पूरा कितना था 80 का, तो ऊपर वाला हो गया 40 डिग्री का। जब ये 90 है, ये 40 है, तो ये त्रिभुज बन रहा है अपने, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा 50। अगर नहीं समझ आए थोड़ा बड़ा बना के दिखाता हूँ। जैसे ये अपना वृत्त है, ठीक है, ये अपनी स्पर्श रेखा है, ठीक है ना, ये बोला इसने कि 80 डिग्री है, हमने कहा ठीक है, और यहाँ पे ये ऐसे ओ बनाया है, और ये ए है, ठीक है, ये बी है, और ये पी है। अब यहाँ से एक लाइन ये इस प्रकार से गई है, तो ऊपर वाला कौन है ना, अब देखिए मैं थोड़ा गहरा कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। तो जब ये पी वाला एंगल है ना, ये पूरा कोण अगर कितना था आपने 80 था, तो क्योंकि ये लाइन है ये बीचों बीच से प्रतिच्छेद करती है, तो ये जाएगी अपने, इसका आधा कोण हो जाएगा ऊपर वाला, तो 40 बन गया। तो हमने कहा ठीक है, तो ये हो गया 40 डिग्री, कौन सा इधर वाला, और स्पर्श रेखा हमेशा 90 डिग्री का बनाती है, तो ये कितना होगा, तो हमने कहा जब ये वाला 40 इधर, ये 90, तो ये वाला कितना होगा 50 होगा, ठीक है ना, तो इसमें आपने करेक्ट हो जाएगा 50 डिग्री, ठीक है ना। अगला देखते हैं, किसी निश्चित घटना को के होने की प्रायिकता होती है। अगर निश्चित घटना होने की प्रायिकता हमेशा एक होती है, घटना होगी तो एक, नहीं होगी तो जीरो। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा कि बहुलक प्लस दो माध्य बराबर होगा, तो यहाँ पे लिखना आपको बहुलक प्लस दो माध्य होता है तीन माध्य का, माध्य का, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, क्या तीन माध्य का, तीन माध्य का, ठीक है ना, इस प्रकार से आगे तीन लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये तीन है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, दो चरों वाले रेखिक समीकरण निकाय का अद्वितीय हल होने की शर्त होती है। अद्वितीय हल होना इसका मतलब लाइन प्रतिच्छेद करेगी दोनों लाइनें, है ना, तो उसकी शर्त क्या होती है, उसकी शर्त ये होती है कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता है किसके, B one upon B two, ठीक है, बस इतना ही ध्यान रखना आपको, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, <clears throat> दो संख्याओं के मसफ और लसफ का गुणनफल सदैव उन संख्या के बराबर होता है। किसके? क्या बोलो? उन संख्या के गुणनफल के बराबर होता है। क्या? कि मसफ और लसफ का गुणनफल होता है ना, उन संख्याओं के गुणनफल गुणनफल के बराबर होता है। कहने का मतलब ए का लसफ इंटू बी का लसफ बराबर होगा उन दोनों संख्या ए इंटू बी के, ठीक है। यहाँ एलसीएम यहाँ एचसीएफ, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा हमसे, कोई अगर दिक्कत रहे तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। ये बेहतरीन क्वेश्चन का कलेक्शन है जो आपके एग्जाम में बार बार आते हैं, ठीक है ना। अगला देखिए कि आपको बताना ये जो बंटन दे रखा है ना, अच्छा ये क्वेश्चन ऊपर मिस कर दिया ना, अच्छा इसमें तो ऑप्शन भी दे रखे थे ना, तो अपने यो गुणनफल के बराबर होगा, ऑप्शन कौन सा हो जाता है, गुणनफल वाला, ठीक है। अगला है ये जो बंटन दे रखा है ना, इसमें दो तीन दो चार दो तीन दो पाँच का बहुलक होगा। बहुलक का मतलब जो सबसे ज़्यादा बार आया, तो देखिए यहाँ पे दो एक बार, फिर दो बार, फिर तीन बार, चार बार, और तीन आया दो बार, तो दो हो जाएगा, है ना, दो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, सभी वृत्त होते हैं, सभी वृत्त कैसे होते हैं, तो देखिए सर्वांग सम नहीं होते, क्योंकि वृत्त की है ना, ये वृत्त और ये वृत्त, ये वृत्त, इन तीनों वृत्त की त्रिज्याओं का माप है ना वो अलग है, तो ये सभी वृत्त ना सर्वांग सम नहीं होते हैं, समरूप जरूर होते हैं, ठीक है ना। तो समरूप यानी दिखने में एक जैसे होते हैं, ठीक है ना, सिमिलर होते हैं, कॉन्ग्रुएंट नहीं होते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। अगला है आपसे पूछा है sine square theta plus cos square theta, इसका मान हमेशा एक होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए, किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं का योग जो होता है वो एक ही होता है, ठीक है ना। फिर अगला है, किसी घन का आयतन आठ सेंटीमीटर क्यूब है तो घन की भुजा क्या होगी, घन की भुजा दो होगी। कैसे कि घन की भुजा क्या होती है, ए क्यूब यानी भुजा क्यूब, और भुजा दे रखी है आपको आठ, तो आठ किसका क्यूब है, आपने कहा ये क्यूब रूट है, मान लीजिए इधर मैंने क्यूब से क्यूब किया तो ए क्यूब जो भुजा है ना वो एक किसका क्यूब है, तो ये है अपने दो का घन, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, दो आ जाएगी भुजा इसकी, ठीक है ना। अगला है रेखिक समीकरण का युग्म है, ठीक है, ये दे रखा है, ये दे रखा है, निरूपित रेखाएँ होगी, ये निरूपित कैसी होगी, आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना कि निरूपित रेखाएँ होगी वो कैसे होगी, संपाती होगी या किस टाइप की रेखाओं की प्रकृति कैसी होगी, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना इसका, जैसा ऊपर हमने इसके जैसे क्वेश्चन डिस्कस किया है और कई बार ये क्वेश्चन आया अपने एमसीक्यूज में भी आ रखा है, ठीक है। तो इसका आप कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर बताएंगे थर्टीन का, ठीक है। अगला है वृत्त तथा इसकी स्पर्श रेखाओं के उभयनिष्ठ बिंदु को क्या कहते हैं। देखिए ये वृत्त है और इसकी ये स्पर्श रेखा है, मान लीजिए स्पर्श रेखा सही से खींचते हैं ये, ठीक है। तो इस बिंदु को हम क्या कहते हैं, तो इसे हम कहते हैं स्पर्श बिंदु। क्या कहते हैं, स्पर्श बिंदु कहते हैं। तो यहाँ लिख देंगे स्पर्श बिंदु।
स्पर्श बिंदु कहते हैं। फिर है कि ये आपको दे रखे हैं दो पॉइंट जोड़ने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक। तो देखिए बिंदु यहाँ पे दो तीन या चार पाँच ऐसा कुछ दे रखा होगा तो आंसर निकालना पड़ता, लेकिन यही दे रखा है, इसका मतलब सीधा सूत्र ही पूछा हमसे। तो x one plus x two बट्टे दो, ये हो जाएगा पहला बिंदु, और दूसरा क्या होगा y one plus y two बट्टे दो, ठीक है ना। एक ये पॉइंट रहेगा, एक ये रहेगा, ठीक है ना, ये यहाँ पे भरना है आपको। अगला है कि एक घड़ी द्वारा मिनट की सुई द्वारा केंद्र पर अंतरित पाँच मिनट में जो कोण केंद्र पर अंतरित होता है पाँच मिनट, वो बताना है। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया है। कैसे कि जो पाँच मिनट में बनेगा, आपने कहा ये घड़ी है, टोटल तीन सौ साठ डिग्री बन रहा है, ठीक है ना। तो हम पता कर लेंगे कि मिनट वाले एक मिनट में कितना बना रही, तो टोटल साठ मिनट होते हैं, काट दिए छः आ गया, और छः को पाँच से गुणा कर लेंगे तो पाँच छः तीस डिग्री, कितना बनेगा इसमें तीस डिग्री कोण बन जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें आ जाएगा तीस डिग्री, ठीक है ना, सिंपल सा प्रश्न है। अगला देखते हैं, किसी बिंदु पर बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती है। अच्छा, बाहर से कोई बिंदु है, ये पॉइंट है, ये वृत्त है, तो इस पर सिर्फ है ना दो स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती है, दो, ठीक है। सभी वृत्त, ये क्वेश्चन तो रिपीट हुआ है, ठीक है ना। सभी वृत्त क्या होते हैं, समरूप होते हैं, ठीक है ना। फिर अपने को ये समीकरण दे रखा है कि मूल वास्तविक होंगे जब विविक्तिकर होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मूलों की प्रकृति, मूल वास्तविक कब होते हैं, जब मूल है ना जीरो से बड़ा उत्तर आता है, ठीक है। तो आप इसमें दो कंडीशन लिख सकते हैं, क्योंकि सिर्फ आपसे मूल वास्तविक पूछा, ये नहीं पूछा कि बराबर है कि नहीं है, या जीरो के बराबर है या जीरो से बड़ा, ऐसा नहीं पूछा है ना। तो आप क्या लिखेंगे, डी बराबर मूल क्या होंगे, ए स्क्वायर, सॉरी डी बराबर B square minus four A C, ये कंडीशन होगी, ये मूल निकालने का तरीका प्रकृति। लेकिन हम यहाँ लिखेंगे क्या, बी स्क्वायर माइनस चार ए सी। अब क्या है, अपने विविक्त कर क्या है, मूल वास्तविक है, इसका मतलब ये जो जीरो होगा ना, इससे ये नंबर बड़ा आएगा, ठीक है ना, या बराबर भी हो सकता है मूल वास्तविक होते हैं तब, ठीक है ना। तो ये कंडीशन अपने को लिख देनी है इसमें, ठीक है। अगला प्रश्न है, समांतर श्रेणी दे रखी है, सात पाँच क्या है, सात पाँच तीन, और हमसे पूछा चौथा पद, तो दो, ये तीन पद तो हो गए, तो इसमें क्या दो दो कम होते जा रहे हैं, ठीक है। तो इधर एक आ जाएगा बस, ठीक है ना, दो कम इससे पाँच, दो कम इससे तीन, दो कम इससे एक, और अगला होता है तो माइनस एक, ठीक है ना, दो कम, ठीक है ना। मतलब डी वगैरह ऐसा निकालने की जरूरत नहीं, सीधा आपको यहाँ एक लिख देना था, ठीक है। अगला है, वृत्त की त्रिज्या आर हो तो वृत्त की परिधि का सूत्र बताओ, तो वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर, ठीक है, और क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अगला देखते हैं, एक घन का आयतन ये इतना है, वो तो उस घन की भुजा बताई, वो सेम तरीका, घन का आयतन पूछा आपसे, भुजा निकालनी है, ठीक है ना। तो ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना कि ये किसका घन है और यहाँ आंसर क्या आएगा, बड़े सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखते हैं, अपने को ये दे रखा है समीकरण क्या, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह, यदि एक्स माइनस दो हो तो वाई का मान, मतलब जहाँ एक्स होगा वहाँ कितना लिख देंगे हम, माइनस दो लिख देंगे। तो देखिए अभी लिखते हैं, हमने कहा दो, फिर क्या एक्स है, एक्स की जगह कितना माइनस दो, ठीक है, प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह। अब इनका गुणा हुआ तो बन गया माइनस का चार, तो हमने कहा तीन वाई बराबर ग्यारह तो लिखा हुआ है, ये माइनस चार इधर से जाके उधर हो गया प्लस का चार, ठीक है ना। तो ग्यारह और चार कितने हो गए पंद्रह। अब तीन है इसके साथ गुणे में तो उधर जाएगा भाग में, तो y बराबर कितना आएगा पंद्रह बट्टे तीन, y बराबर आ गया पाँच, ठीक है ना, पाँच तीन पंद्रह। तो इसमें कितना उत्तर लिख देंगे, अपना आंसर आ जाएगा y will be five, y होगा पाँच, ठीक है। फिर पूछा है त्रिज्या आर ही रखो, ऊंचाई एच ही रखो, तो बेलन का आयतन, सिंपल सा सूत्र पूछा है तो क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना, ये होता है बेलन का आयतन, बेलन के आयतन का सूत्र, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है सात सेमी त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल, त्रिज्या दे रखी है क्षेत्रफल पूछा है, क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई का बाईस बटे सात, त्रिज्या है सात इंटू सात, सात से सात गया, और अगर हम इसका गुणा करें तो सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह और एक कैरी वाला पंद्रह, एक सौ चौपन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ये उत्तर आ जाएगा इसमें, यहाँ लिख देंगे एक सौ चौपन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अगला है प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का समांतर माध्य होता है। प्रथम पांच प्राकृत संख्याएं कौन सी होती है देखो, तो पहली संख्या एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब हमें पूछा क्या है समांतर माध्य, मतलब इन सबको जोड़ के कितने अंक है पाँच है, पाँच का भाग लगाओ, तो सबको अगर मैं जोड़ूं तो उत्तर कितना आएगा देखो, पाँच और चार नौ, नौ और बारह, तेरह चौदह और पंद्रह, मतलब पंद्रह बट्टे पाँच, तो उत्तर आया अपने तीन, तो पाँच तीन पंद्रह तीन ही होता है ना, तीन, आंसर आ जाएगा तीन, ठीक है ना, समांतर माध्य होगा तीन। यदि किसी समांतर श्रेणी का nवां पद ये है तो प्रथम पद पता करिए, इसका मतलब n का मान कितना रख देना, एक रख देना है सिंपल से, ठीक है ना। तो हमने कहा तीन प्लस दो एन, एन की जगह रख देंगे हम इस बार कितना, प्रथम पद है ना, तो यहाँ रख दो एक, तो तीन प्लस दो का एक से गुणा हुआ दो बराबर पाँच, तो अपने इधर उत्तर कितना आएगा पाँच, प्रथम पद होगा इसका पाँच, ठीक है। अगला देखिए, समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं होती हैं। समरूप त्रिभुज होता है उसकी संगत भुजाएं जो होती हैं वो समानुपाती होती हैं। क्या होती है समानुपाती, समानुपाती। वृत्त की डैश समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती है। देखो वृत्त पे समांतर स्पर्श रेखाएं दो ही हो सकती है, ठीक है ना, मतलब ये वृत्त है, इस पे एक समांतर इधर खींची दूसरी इधर, अब इनके समांतर और तीसरी लाइन नहीं हो सकती। मान लीजिए आप इधर वाले स्पर्श रेखा नहीं खींच के इधर खींच दें तो भी दो ही होगी, और मान लीजिए आप है ना इधर खींच दें तो भी दो ही रेखाएं होगी, दूर जा रही है ये, ठीक है ना, ये, ये और ये, ठीक है ना, दो ही रेखाएं हो सकती है। दूसरी अगर ऐसे खींचोगे तो इनके समांतर नहीं हुई, तो इसमें उत्तर क्या होगा, दो समांतर रेखाएं।
किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग होता है एक, ठीक है। फिर अगला पूछा है कि अपने सार्वंतर निकालना और ए निकालना है, ठीक है ना, प्रथम पद और सार्वंतर। तो आपने कहा कि प्रथम पद तो हो गया भाई तीन, पहला पद तीन ही है, ठीक है। सार्वंतर क्या होता है, ए टू मतलब डी होता है A two minus A one. A two कितना है, ए टू है एक माइनस तीन बराबर माइनस दो, क्योंकि तीन माइनस का एक प्लस का तो माइनस दो, तो इसमें आ जाएगा माइनस दो, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन, अब कुछ बच्चे इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करेंगे, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर यहाँ पे थोड़ा उल्टा लिखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि प्लस होने पे आगे पीछे हम लिख सकते हैं। तो थीटा मतलब यहाँ पे दोनों जगह साठ साठ दे रखा है, इसका मतलब थीटा सेम ही है भाई, ठीक है। थीटा जब भी सेम होता है ना तो sine square theta cos square theta एक होता है तो इसका आंसर भी एक आएगा, चाहे आप वैल्यू रख के सॉल्व करोगे तो भी एक ही आएगा, ठीक है। एक शंकु की त्रिज्या छः सेंटीमीटर, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर, तो तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ध्यान रखिएगा जितने भी फॉर्मूले हैं उनका वीडियो अपलोड कर दिया गया है चैनल पे, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि सूत्र सारे उसके बाद कोई सूत्र या फॉर्मूला आने वाला आपके नहीं है एग्जाम में, ठीक है ना। चलिए देखते हैं कि तिर्यक ऊंचाई निकालनी ना, तिर्यक ऊंचाई कहते हैं एल को, इसका सूत्र होता है R square plus H square, ठीक है ना। तो हमने कहा ठीक है, त्रिज्या छः का स्क्वायर छत्तीस लिख देता हूँ सीधे, प्लस ऊंचाई आठ का सीधे चौंसठ लिख दिया मैंने, ठीक है। अब दोनों को जोड़ लो तो हो गया सौ, अब सौ को रूट से बाहर लूँगा तो दस, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे दस सेंटीमीटर, कार्बन मोनोऑक्साइड लिख दिया ना, फिर से कार्बन लिख रहा हूँ, दस सेंटीमीटर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है अपने, ठीक है ना, यहाँ तक, ठीक है। अच्छा, फिर पूछा हमसे अगला प्रश्न में कि वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक निकालने का सूत्र क्या होता है, ठीक है ना। तो ये सूत्र पूछा है, सूत्र आप जानते हैं कि क्या होता है, एल फिर एन बाई टू, ठीक है ना, और माइनस सी एफ, ठीक है ना। फिर नीचे क्या लिखेंगे, ठीक है ना, यहाँ लिख देंगे हम एफ इंटू एच, ठीक है ना, ये होता है, ठीक है ना, ये याद रख लीजिएगा फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा, फिर पूछा है कि उस प्रेक्षण का मान ज्ञात कीजिए जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होती है, उसे हम क्या कहते हैं, आ, उस प्रेक्षण का मान जिसकी बारंबारता सबसे अधिक। अच्छा, इनका सोल्यूशन है ना, आपने डाल रखा है चैनल पे पहले से ही, ठीक है, उसको बहुलक कहते हैं, बहुलक। चलिए इन क्वेश्चन को आप कर सकते हैं, ठीक है ना। एक मिनट में तो होता है तो छः डिग्री होता है, ठीक है ना, जानते हैं आप, कर चुके हैं। और असंभव घटना की प्रायिकता होती है वो ज़ीरो होती है, ठीक है ना। तो आपको क्वेश्चन किस प्रकार से लगे, कोई डाउट रहे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। और आगे भी आपको खूब सारे क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन उनसे बाहर कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं देखने को मिलेगा। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें, ठीक है ना। क्वेश्चन खूब सारे हैं, इसके बाद वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे जो एक एक नंबर वाले आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।